लोटस आहरवदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौधरी आज मैं बात करूंगा राद में बार बार लगती है पेसाब तो हो सकते हैं यह बिमारी के सिकार तो आई शुरू करते हैं आज के वीडियो लेकुन से पहले बोलना चाहूंगा चैनल आपने पानी नमक इलेक्ट्रोलाइट्स यूरिया और यूरिक एसिड जैसे रसाइने उससे मिलकर पेसाब या मूत्र बनता है शरीर में बिसाक्त पतारतों को च्छांते समय आपके गुर्दे कि इसका निर्बान करते हैं कि दिन हो या रात दो बार दो चार बार पेसाब अना सामन बात है इसके अलाबा आप जितनी मात्रा में पानी पीते हैं आप उतना ही पेसाब के लिए जाना पड़ता है लेकिन अगर आप रात के समय सोने के बाद बार बार पेसाब करने जा रहे हैं तो यह किसी गंभीर समस्या का संकेत हो सकता है दो कि रात के समय दो से तीन बार प्षाब जाना सामन है लेकिन अगर आपको हर गंटे या गंटे में दो बार प्त पर शाब करने जाना पड़ता है तो इसे नजर-ondern……। किया जा सकता है तो आए जानते हैं रात में बारबार पेसाब क्यों आता है या एक किस समस्या का लक्षन हो सकता है रात में बारबार पेसाब आने के कारण रात में बारबार पे इसाब आने के पीछे कई कारण जिम्मेदार होते हैं कभी कबार ऐसा होना सामान माना जाता है आपके खानपान और जीवन सली से जुड़े कारणों के हिसाब से ये परिशानी बढ़ सकती है लेकिन अगर आपको रोजाना इस परिशानी से गुजरना पढ़ ला है तो ये सामान नहीं है रात में बारबार पे इसाब आना नौक्टूरिया जैसी गंभीर समस्या का संक्यत हो सकता है इस इस्तिति में आपका सरीर सोते समय मूत्र का सबसे ज्यादा निर्वन करता है और इसकी बज़े से आपको रात में बारबार पे साब करने जाना पड़ सकता है रात में बारबार पे साब का आना इन बमारियों का संक्यत हो सकता है OAB या hyperactive bladder, pelvic tumor या blender tumor, blender prolapse, diabetes, kidney infection, NGT, पैरों के निचले हिस्से में सूजन, neurological disorder, organ failure, मुत्रमार्ग में संक्रमण, रात में बारबार पेसाब आने का इलाज, आम तोर पर इस समस्था का इलाज करने के लिए डॉक्टर पहले मरीज की दिन चरह और खान पान समझते हैं, उसके अलावा मरीज की इस्तिति के हिसाब से कुछ दबाओं का सेवन करने को सलह देते हैं, अगर आपको बारबार पेसाब आने के समस्था डायबिटीज की बज़े से हो रही है तो डॉक्टर आपको डायबिटीज कंट्रोल करने के लिए दबाएं देंगे, इसके अलावा कुछ गंबीर मामलों में मरीज को सर्जरी की भी जरूत पर सकती है, रात में बारबार पेसाब आने से बचने के टिप्स क्या है मैं आपको बता रहा हूँ, इस बिमारी से छुटकारा मिल सकता है, इसके अलावा सरीर का बजन कंट्रोल में रखें और निवीत रूप से एक्सराइज या योग का अभ्यास करें तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं धन्यवाद